ओरियर जंगल थाना सदर बाजार के शेत्र का चैरी परिशद में अधिवक्ता भुपेंदर सिंग को गोली मार कर हतिया कर दी गई थी जिसके संबन में थाना सदर बाजार पर मुकदमा पंजिकरत किया गया जिसमें शहजहापर पुलिस द्वारा हतिया की चार घंटे के अंदर सफल अनाबरंड करते हुए हतिया करने वाले व्यक्ति सुरेश हुमार गुपता को गिरफतार किया गया है जो पेशे से अधिवक्ता है किराया धारी को लेकर मुलत्तक अधिवक्ता द्वारा अरोपी अधिवक्ता पर कई बार मुकद में बाजी की गई है जिसकी वजह से हत्या की गई अधिवक्ता सुरेशिगुप्ता द्वारा भुपेंद्र की हत्या कारित करना स्विकार किया गया जानका नहीं चाहरे हैं। उसी दोरान बाबुन का कि गोली के आवास ही नहीं दिर पड़े। उन्हीं के पास में एक 315 पूर का कट्था भी मिला है। और वहाँ आसपास और पर इनके खड़े होना नहीं बताया गया। अब उनसे हलां कि अच्छी क्या कट्था है। लेकिन अबी तक की जो बातें आई हैं। उससे ऐसा लगता है कि अकेले वहां खड़ेते हैं। आसपास पास और रोली रगने के वज़ा से भी पड़े। और उनके पास पड़ता भी मिला। जो फॉरंसिक टीम है उसको तुरंट बताया गया। वह आके उसने अपनी कारवाइक की जो साथ पास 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 बताया गया है। इसके अलावा जो पराया आ रही है उसके अपनी जो बताया जाता है। यह पहले दो हजार दीश पर यह वखीर हुए है। उसके पहले इनका प्रोचिंग पेर वकीर होगा। इन दोनों के बीच में पहले से इसी मकान की किडायदाजी कोलिये के चल रहे हैं इसी सलसले में शाहरी पता भी करने आये थे जो सुचना इन से चाहिए थी आगे पीम में जो चीज़ें आएगी उसका पर बाती चीज़ों के आधार पर करवाई होगी आपर मैं फजाए ऐसा अधी लगता है कि चुट रहे हैं जो चोट रहे हैं तो इसाधार के अधी मेरे द्वारा पिश कहना उचीत नहीं होगी लेकिन पीम दिप्रोटी चीज़ें और भी स्थिस्ट होगें वहां क्या करते हैं Audio Jungle